हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है ReshmasTastyFood चैनल में। आज हम बना रहे हैं दुध मसाला। आने वाली कोजागिरी के दिन हर घर में मसाला दूध बनाया जाता है और उस मसाला दूध में हम मार्केट से लाकर दुध मसाला डालते हैं। ये दुध मसाला बनाना बहुत ही आसान है। मार्केट स्टाइल और प्योर दुध मसाला और केसरी दुध मसाला कैसे बनाते हैं, इनकी रेसिपी मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपको 100 कप इतना मसाला दूध बनाना है तो उनके लिए कितने इंग्रेडिएंट्स लगेंगे ये भी मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। तो अगर आप 100 कप इतना मसाला दूध बनाना चाहते हैं तो आपको लगेगा 12 लीटर इतना दूध, 750 ग्राम यानी कि पौना किलो इतनी चीनी और 100 ग्राम इतना दुध मसाला। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
तो यहाँ पर ये जो दुध मसाला है, इससे पहले हम मसाला दूध कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। पतीले में मैंने लिया है करीब 100 एम एल के आसपास दूध लिया है और इसमें मैंने एक टेबलस्पून इतना दुध मसाला डाला है, जो कि हमने घर में ही बनाया है। कोजागिरी के दिन हर घर में दुध मसाला बनाया जाता है। अब इसे हम एक दो मिनट के लिए उबालेंगे। अगर आपको चीनी पसंद है तो यहाँ पर आप चीनी डाल सकते हो। मुझे दूध में बिल्कुल भी चीनी पसंद नहीं, इसलिए यहाँ पर मैंने चीनी नहीं डाली है। उबाल आने के बाद ठंडा करके मैंने इसे सर्व किया था और ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट डाले थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मसाला की रेसिपी। तो पैन में मैंने एक टेबलस्पून इतने काजू लिए हैं, एक टेबलस्पून इतने पिस्ते लिए हैं और एक टेबलस्पून इतने बादाम लिए हैं। मीडियम गैस की फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। भूनने के बाद इसे ठंडा करना है और मिक्सी में इसकी पाउडर बनानी है। अब पाउडर में बाकी इंग्रेडिएंट्स भी हमें डालने हैं, जैसे कि यहाँ पर मुझे nutmeg डालना है, जिसे मराठी में जायफल बोलते हैं, उसकी दो पिंच इतनी पाउडर बना के डालनी है। अब मार्केट का जो दुध मसाला होता है उसमें ना तो जायफल की पाउडर डालते हैं और ना ही इलायची की पाउडर डालते हैं। वहाँ पर सिर्फ आपको बादाम की पाउडर पीस कर उसमें मिल्क पाउडर मिक्स करते हैं और पीसी हुई चीनी भी मिक्स करते हैं ताकि उसका वेट बढ़ जाए। उससे अच्छा है कि आप घर पर इस तरह से ड्राई फ्रूट्स को पीस कर इनकी milk masala बना सकते हो। काश्मीरी इंसेंस या फिर आप इलायची का इंसेंस भी डाल सकते हो। मैंने काश्मीरी इंसेंस ही इसमें डाला है, काश्मीरी केशर का इंसेंस। वन फोर टेबल स्पून इतनी इलायची की पाउडर भी डाली है। अगर बाहर का दुध मसाला लेकर आप मसाला दूध बनाते हो तो उसमें आपको काले पार्टिकल बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे, क्योंकि बाहर के मसाले में बिल्कुल भी इलायची की पाउडर नहीं होती। खाने का थोड़ा सा येलो रंग मैंने इसमें डाल दिया है। दो पिंच इतना पीला कलर डालने के बाद मिक्सी में इसे अच्छे से घुमा दिया। अब ये प्लेन प्लेन milk masala को हमें केसरी milk masala बनाने के लिए इसमें वन फोर टेबल स्पून इतना केसर डालना होता है। इस तरह से हमारा केसर milk masala बनके भी तैयार होता है। यहाँ पर मैंने केसर की क्वांटिटी बहुत ही कम ली है। तो आने वाले कोजागिरी के दिन आप इसी तरह का दुध मसाला ज़रूर बनाइएगा।